नमस्कार दोस्तों, महत्वपूर्म संदेश, सभी को सुप्रभात, आपका दिन मंगल मै हो, नमस्ते, मुझे आशा है कि आपका दिन बहुत अच्छा रहेगा, मैं इसे देखने के लिए आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ, मैं बस कुछ मिन्टों का समय लेने जा रहा हूँ, मैं उस रणनीतिक साजेदारी के बारे में बात करना चाहता हू जो अभी हुई है, आप जानते हैं, जो इस सप्ता on passive द्वारा बनाई गई थी, उनके पास एक टीम थी जो तीन दिनों के लिए दुबई से मिस्र के लिए उडान भरी थी, वे अर्बफरी की निवेश और अंतरराष्ट्रिय सहयोग सम्मेलन के 26 संसकरन में भाग लेने जा रहे थे, जो 30 अक्टूबर को शर्मल शेख शहर में शुरू हुआ था, अब एल शेख लाल सागर के किनारे सिनाई प्रायदवीब के दक्षनी सिरे पर एक मिस्र का शहर है, यह मिस्र का एक रिजॉर्ट शहर है, जो आश्रे वाले रितीले समुद तटो, साफ पानी और मू वहां रहने का खर्च संभवता है, न्यूयोक शहर में रहने के खर्च से 75 प्रतिशत कम है, इसलिए सम्मेलन और प्रदर्शनी मिस्र कैबिनेट और अरब लीग के तत्वावधान में है, कार्यक्रम का विशय युवा विकास, अफसर और चुनोतियों की धुरी है, और जैस है, इसमें एक प्रधान मंतरी और कैबिनेट मंतरी शामिल होते है, संसत के सदनों के एजेंडे को आकार देने में सरकार की अग्रणी भूमिका होती है, और वो कानून आधी का प्रस्ताव कर सकती है, तो अब अरब लीग अरब दुनिया में एक क्षेत्रिय संगठन है, इस में मूल रूप से 6 सदस्य थे, मुझे लगता है कि आज 22 है, यह आयोजन अरब और अफ्रीकी देशों में प्रोध्योगी की और कृत्विम बुद्धिमत्ता को अपनाने के महत्व को उजागर करने के लिए है, इसका उद्देश सार्वजनिक, निजी और संयुक्त क्षेत को दिजिटल परिवर्तन और मशीन लनिंग के लिए प्रोधसाहित करना भी है, और यह इस सप्ताह भी पैसिव पर एक बहुत बड़ा विशय रहा है, यह एक बहुत बड़ी घटना है क्योंकि बाजार बहुत बड़ा है, यह बिलकुल बहुत बड़ा है, और कोई भी व्य इसमें कोई गलती नहीं है और कोई सयोग नहीं है कि हम इसमें है, है ना? यह आयोजन तीन दिनों तक चलने वाला है, इसमें बहुत सारे गर्मान्य व्यक्ति होंगे, इसमें शेक, राजकुमारिया और मंत्री होंगे, और यार, उनके पास 35 अरब और अफ्रीकी देशों के प्रतिनिधि मंडल होंगे, उन्हें मिस्र के मंत्रालियों, प्राधिकरनों, संस्थानों और यहां तक की निजी वर्ग से भी व्यापक प्रायोजन और भागीदारी प्राप्थ है, तो ये बड़ा है, बड़ा है, बड़ा है, है ना? और इस वर्ष के सम्मेलन में पैसिव के साथ एक रणनी तिक साजेदारी की सुविधा है, है ना? हम कृत्रिम बुद्धि मत्ता उत्पादों और कार्यक्रमों की एक विस्तरित श्रिंखला का प्रदर्शन करने जा रहे हैं, जो भविश्य के लिए सर्वोत्तम समाधान और विकल्पों का प्रतिनिधित्व करते हैं, है ना? हमें जो इंटरनेट एकोसिस्टम मिला है, ठीक है, ये लोगों को उड़ा देने वाला है, और जो चीजे हम दिखाने जा रहे हैं, वो विशेश रूप से O-Connect होगी, जो हमारा वैब कॉन्फरेंसी प्लेटफॉर्म है, और मुझे आपको बताने की जरूरत नह ही है, लेकिन आप जानते हैं, वे विशेशताय और मजबूत कार्यक्षमता जो संचार, गेटवे का प्रतिनिधित्व करती हैं, यदि आप चाहें, तो सीधे भविश्य में, यह एक सशुल कुतपाद है, लेकिन यदि आप चाहें, तो 14 दिनों का परीक्षन भी है, वे हमारे पास मौझूद O-Tracker Tool की भी सुविधा देने जा रहे हैं, यह एक Web Analytics Tool है, और मैं आपको बता दू, यह व्यवसाय विशलेशन के लिए एक व्यापक समाधान का प्रतिनिधित्व करता है, यह मेरे सबसे पसंदीदा में से एक है, केवल इसमें मौझूद तक्न की जैजी सामगरी के कारण, और मैं यह नहीं कहना चाहता कि इसमें किसी भी अन्य Web Analytics Tool या उन सभी की तुलना में अधिक सुविधाय है, यह भी एक सशुल कुतपाद है, लेकिन यदि आप इसे लेना चाहते हैं, तो इसका साथ दिन का नहिशुल परीक्षन उपलब्ध है, इसलिए इसे देखने वाला कोई भी सदस्य नहीं है, यदि आप सदस्य बनना चाहते हैं, तो बस QR Code को स्कैन करें या नीचे विवरन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करें, ऐसा करने से पारिस्थितिकी, तंत्र में बिना किसी कीमत के आपकी सफलता का द्वार खोल जाएगा, जो सदस्य है उनके लिए ये बहुत बड़ी बात है, और समझे कि यह एक और रणनीतिक साजेदारी है जिसमें औन पैसव ने प्रवेश किया है, और वे इन साजेदारियों में तभी प्रवेश करते हैं जब ये हमारे लिए और उनके लिए अच्छा हो, इसलिए इसे यू पसंद आई होगी और आप संतुष्ट होंगे धन्यवाद. I'm just going to take a few minutes. I want to talk about the strategic partnership that just happened, you know, that was forged by OnPassive this week. They had a team that flew from Dubai over to Egypt for three days. They were going to be attending the 26th edition of the Arab-African Investment and International Cooperation Conference, which kicked off on October 30, in the city of Sharm El Sheikh. Now, El Sheikh is an Egyptian city on the southern tip of the Sinai Peninsula, along the Red Sea. It's an Egyptian resort town, known for sheltered sandy beaches, clear waters, and coral reefs. Nama Bay is a palm tree-lined promenade filled with lots of bars and restaurants. Ras Mohamad, National Park is a major diving destination, so it's well sought after. To live there costs probably 75% less than it costs you to live in New York City. So the conference and exhibition are under the auspices of the Egyptian Cabinet and the Arab League. The theme of the event is the youth as the axis of development, opportunities, and challenges. And as you can see here, there are strategic partnerships that are being forged. Of course, AI, the IT giant on passage goes well into the mix, right? So the Egyptian Cabinet is the chief executive body of the Arab Republic of Egypt. It consists of a prime minister and cabinet ministers. The government has a leading role in shaping the agenda of the Houses of Parliament, and it may propose laws and such. So now the Arab League is a regional organization in the Arab world. It was formed in Cairo back in 1945. It originally had six members. I think today there are 22. The event is to highlight the importance of adopting technology and artificial intelligence in the Arab and African countries. Its purpose is also to encourage the public, private, and joint sectors to undergo digital transformation and machine learning. And that has been a very big topic on Passive this week as well. This is a huge event simply because the market is massive. It's absolutely huge. And anybody that is anyone is over there doing business. And anyone in that part of the world, Egypt, the whole Arab world, is looking at digital transformation and the wholesale introduction of IEEA into whatever they're doing. So this is really, really, really big. And there's no mistake and there's no coincidence that we're in it, right? The event is going to be held for three days. It's going to have tons of dignitaries. It's going to have sheikhs and princesses and ministers. And man, they're going to have delegations from like 35 Arab and African countries. They also have wide sponsorship and participation from the Egyptian ministries, authorities, institutions, and even the private sections. So it's big, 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 right? And this year's conference features a strategic partnership with Passive, right? We're going to be showcasing a wide range of artificial intelligence products and programs that represent the best solutions and options for the future, right? The internet ecosystem that we've got, right? That's going to blow people up. And the things that we're going to be showing, in particular, will be the O-Connect, which is our web conferencing platform. And I don't have to tell you, but you know, those features and the robust functionality that represent a communication gateway, if you will, straight into the future. It's a paid product, but there's also a 14-day trial available if you want. They're also going to feature the O-Tracker tool that we've got. It's a web analytics tool. And that, let me tell you, represents a comprehensive solution for business analysis. This is one of my favorite, absolute favorites, simply because of the techno-jazzy stuff in it. And I don't want to say that it's got more features in it than any other web analytics tool out there or all of them combined. It too is a paid product, but it's got a 7-day free trial if you want to go get it. So anybody watching this is not a member. If you want to be a member, simply scan the QR code or click the link in the description box below. Doing that is going to open the door for your success to the ecosystem at no cost to you. For those who are members, this is huge. And understand this is another strategic partnership that OnPassive has entered into. And they only enter into these partnerships when it's good for us and good for them. So don't let it go by the wayside. Understand what we're doing. Get to know our story. Thanks. Have a wonderful, excellent on-passive evening. Please subscribe, like, and share with the ones you love. Thanks for watching our videos. We'll see you next time. झाल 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 झाल